दोस्तो आज मैं आपको दुनिया के सबसे अजीबो गरीब और महेंगी साइकल के बारे में बताऊंगा जिनकी किमत इतना ज्यादा है कि आप उन पैसों से एक लगजरिस कार खड़िश सकते हो जिने देखकर आप चौक जाओगे दोस्तो किसी भी मेकानिकल पार्ट्स को चलाने के लिए हमें हमेशा इंजिन की जरूरत पड़ती है लेकिन सन 2014 में सन फ्रांसिसको के रहने वाले जस बॉलेट ने इस बात को गलत साबित कर दिया उन्होंने एक ऐसी साइकल तयार कर दी कि दिखने में हुब हुब लगता है ज दोस्तो यह साइकल में कोई चेंड सिस्टेम नहीं है इसे चलाने के लिए आपको बस पीछे की बाई साइकल को आपको पैडल करना है और uh time की कौण सएकल कुछ द तक सरकस युनिवर्स की तरह दिखता है बीना चेंड के यह साइकल शांदर चलती है और यह साइकल हाइड क इस सर्फ से टू साइज में आता है और ये साइकल की कीमत 800 डॉलर में मिलता है दोस्तो अगर आप ज्यादा साइकल चलाने से ठक जाते हो तो आपको ये साइकल ज़रूर खरिदनी चाहिए क्योंकि आप इस साइकल को अपने हाथ सो भी चला सकते हो जिसकी पैडल इसके हैंडल पे लगे हुए रहते है अगर आप हाथ और पैडल को एक साथ काम में लेते हो तो आपकी स्पीड और बढ़ जाएगी और साथी साथ आपकी पूरी बॉड़ी को एक्सेसाइस हो जाएगी नमर चार स्मार्ट ड्राइफ MX2 वर्ल्ड पॉपुलेशन के हिसाब से 15% लोग फिजिकली डिसरवेल्ड है यानि के 85 मिलियन के आसपास जो लोग विल्चियर को इस्तिमाल करते हैं वैसे तो नॉर्मली किसी भी विल्चियर को इस्तिमाल करने के लिए दोनों हाथों की मशीन एक इलक्ट्रनिक डिवाइज है जिसे कुछ इस तरह से विल्चियर के पीछे अटच किया जाता है और इसके साथ ही दिया जाता है हमें एक स्मार्ट ड्राइफ रेसलेट जिसे आप बिना टच की ही विल्चियर को अपने वेसलेट से कंट्रोल कर सकते हैं नमबर 28.5 किलो है और तो और ये साइकल फिटनेस एक्सेसाइस के लिए भी काम आते है दोस्तो इन में से कौन सा साइकल आपको स्ट्रेंज लगा आप हमें जरूर कॉमेंट में बताइए दोस्तो ये वीडियो बनाने के लिए मुझे काफी मेनत लगा है अगर आपको अच्छा तो आप हमें लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो देखने के लिए धन्यवाद सब्सक्राइब जरूर करें